नमस्कार, Bihar Tak देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं Ashish Abhinav. Land for job scam से जुड़ी हुई बड़ी खबर है, लालू परिवार को बड़ी राहत मिली है। जी हां, नौकरी के बदले जमीन घोटाले से जुड़ी मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट ने लालू परिवार को बड़ी राहत दी है। इस केस में लालू यादव की पत्नी और बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री rabri devi, उनकी बेटी सांसद misa भारती, Hema यादव को नियमित जमानत मिल गई है। जी हां, अब तक अंतरिम जमानत पर थे। ईडी ने कोर्ट से कहा है कि आरोपियों को शर्तों के साथ ही जमानत दी जाए। कोर्ट ने कहा कि जांच के दौरान आरोपियों को गिरफ्तार नहीं किया गया है, लिहाजा अब जमानत अर्जी स्वीकार ना करने का कोई औचित्य बनता ही नहीं है। कोर्ट ने सभी को सशर्त जमानत दे दी है। वहीं इस मामले में इससे पहले मंगलवार को कोर्ट ने सीबीआई को अंतिम आरोप पत्र दाखिल करने के लिए दो हफ्ते का समय दिया है। मामले की सुनवाई के दौरान सीबीआई ने कोर्ट को बताया कि उनकी जांच निष्कर्ष के करीब है। सीबीआई की ओर से पेश अधिवक्ता ने अंतिम आरोप पत्र दाखिल करने के लिए सात से दस दिन का समय देने का अनुरोध किया था। सीबीआई की दलीलें सुनने के बाद विशेष न्यायाधीश ने अगली सुनवाई की तारीख दे दी है। बता दें कि इस मामले में सीबीआई ने लालू यादव, उनकी पत्नी rabri devi, छोटे बेटे तेजस्वी यादव और बेटी misa भारती, Hema यादव के अलावा पश्चिम मध्य रेलवे के तत्कालीन जीएम, डब्ल्यूसीआर के दो सीपीओ, निजी व्यक्तियों, निजी कंपनी सहित सत्रह लोगों को आरोपी बनाया था। आपको बता दें कि नौकरी के बदले जमीन घोटाले का केस, ये जो मामला है ये चौदह साल पुराना है। उस वक्त लालू यादव रेल मंत्री हुआ करते थे। आरोप है कि दो हज़ार चार से दो हज़ार नौ तक लालू यादव रेल मंत्री रहते हुए रेलवे में नौकरी के बदले जमीन लिखवा ली थी। सीबीआई ने इस मामले में अठारह मई को केस दर्ज किया था। सीबीआई का कहना है कि पटना में लालू यादव के परिवार ने एक दशमलव शून्य पांच लाख वर्ग फीट जमीन कथित तौर पर कब्जा कर रखी है। इन जमीनों का सौदा नगद में हुआ था। लालू परिवार ने नगद रकम देकर इन जमीनों को खरीदा था। सीबीआई के मुताबिक ये जमीनें बेहद कम दाम में बेची गई थी। बहरहाल लालू परिवार को एक बड़ी राहत तो जरूर मिल गई है और अब देखना यह होगा कि आगे इस मामले में और क्या कुछ हो पाता है, क्योंकि मामला ये लंबे समय से चल रहा है और लालू परिवार की मुश्किलें भी लगातार बढ़ती जा रही हैं इस मामले को लेकर। दिल्ली से सृष्टि ओझा की रिपोर्ट आप देख रहे थे। बिहार की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Bihar Tak.